चलिए दोस्तों चालू करते हैं आज की भी Tech News और लेके आए हैं जबरदस्त, गरम, ताजा Tech ख़बरे आपके लिए और सबसे पहली जो ख़बर है इतनी अच्छी नहीं है जी यहां Dark Web आपको पता है उदर Indian Banks के 1.3 million credit or debit cards के जो details है, numbers है, नाम है, information है सब बेचने के लिए रखी गई है 1.3 million याने दोस्तों 13 lakh लोगों के details है and that is not good at all चिंदा मत कीज़े, यह online नहीं है, यह basically bank card, आपके जो debit credit card होते हो, skim करते है ATM machine से और जो आपके magnetic strip पे जो details होते हैं, वो सब capture हुए है और कोई भी इस्तिमाल कर सकता है और पता है cost क्या है, each, हर एक card details की कुछ 100 dollar price है, 100 dollar याने 7,000, 7,500, 8,000 रुपए सोचिए, आपके details भिक रहे हैं, internet पे, dark way और दोस्तों मैंने कल आपको बताया था, research fitbit का जो था, जहां पे हम कितना सोते हैं, कितना activity करते हैं आज और एक खबर आई हुई है, और यह खबर जो है, basically आप कितना binge watch करते हो, netflix, amazon prime video, यह सब जो online video, streaming sites है इसके उपर इंडिया, दुनिया में, इंडियान्स कहूँ, इंडिया नहीं, इंडियान्स जो है, दुनिया में सबसे ज्यादा देखते हैं, जो global average है दोस्तों, वो कुछ 6 hours and 48 minutes, ऐसे कुछ है, 45 minutes पूरे week में इंडियान्स जो है, वो देखते हैं, 8 hours and 33 minutes, मतलब पॉने 2 घंटे ज्यादा global average से, मतलब हम activity कम करते हैं, हम सोते कम हैं, और binge watch बहुत ज्यादा करते हैं, this is not good for our health, seriously not good और दोस्तों, आज की सबसे बड़ी खबर है ये, जी हाँ, मैंने परसो आपको बताया थे कि इंडियन टेलिकॉम इंडिस्ट्री में क्या हो रहा है, सुप्रीम कोट ने कहा है कि ये सब वोड़ाफोन, आईडिया, एडिटेल वगरे हैं, हजारों लाखों करोड, हजारों क इतने देने हैं government को as taxes, और इसलिए वोड़ाफोन ने कहा है कि 28,000 करोड जो हमारे उपर tax liability है, उसकी वज़े से हमें तो हमारा दर्वाजा बंद करना होगा, जी हाँ, ऐसी खबरे आ रहे हैं, पिछले 24 गंटे में बहुत सारे लोग कह रहे हैं कि वोड़ाफोन इंडिया छ और दोस्तों आप अगर नहीं हो तो बतादू, मेरा नाम है अरुन प्रभुदेश है, आप देखे रहे हैं ट्रैकिंडेग निउस नमर 557 और अगर नहीं हो पहली बार हमारे चैनल पर आये हो तो grand welcome to you, स्वागत करता हूँ आपका, लेकिन एक चीज करना बिल्कुल मत भू हो सकता है उसका, या फिर मी A3 Pro वो भी हो सकता है, बहुत सारी चीजे बताइएं, जरूर देखेगा बहुत इंट्रेसिंग वीडियो है, दोस्तों PUBG इतना popular क्यों हो रहा है, एक रीजन उसका ये है कि वो continuously updates लाते रहते हैं, अब जो है PUBG season 10 का leak आ गया है, basically details आ गया है और इस skins होने वाले हैं, नए weapons होने वाले हैं, wasteland जो है, इसके साथ जो सब नई नई चीजे हैं, वो आने वाली है, इसका मतलब नई नई चीजे PUBG प्लेयर्स को मिलती रहती है, बोर नहीं होते हैं, और ज़्यादा खेलते हैं, और ज़्यादा एडिक्ट हो जाते हैं, याद थे फोन हो सकता है, लेकिन अब जो अगला फोन आने वाला है, वो सीधा में मैं वगेर आएगा, एप्रिल मार्च, एप्रिल में मैं आने वाला है, फिर अभी क्यों डाला है, ऐसे हो सकता है कि डिसमबर या नवेंबर में, OnePlus का एक नया फोन आरा है, याद रखिये, 5G का जो Committee phone from OnePlus, मैंने तो बहुत सारे वीडियों में बहुत बार आपको बताये है Royalme के ग्रोथ के बारे में लेकिन कुछ numbers आज डाले है Realme ने Twitter के उपर उन्होंने कहा है कि पिछले सार इस टाइम हमारा globally rank था 47th और हम पहुँच गए है 7th rank पे, globally इंडिया पे नहीं, उतना ही नहीं, उन्होंने का कि 808% हमने growth लॉग की है, शायद record होगा एक smartphone company के लिए कि 16 महिनों में उन्होंने इतना rank जो है, nearly 0 से लेके 7 पे वो पहुच गए, तो जबर्दस काम है, उतना ही नहीं, इंडिया में भी वो तीसरे number पे पहुच गए है, जी हाँ, Xiaomi, Samsung और उसके बाद में Realme, Oppo, Vivo और बाकी सब का क्या, God, that's crazy, वैसे दोस्तों आज कल likes क्यों कमा रहे हैं, हमारे tech news आपको अच्छे नहीं लगते हैं, अगर लगती है हमारी tech news अच्छी तो like जरूर नहीं, और दोस्तों आज यह जो अगली खबर है, यह देखके, मतलब यह जो फोटो है, देखके ही मुझे हसी आ गई, जहां देखते ही पता चल गया था कि यह fake है, मैं बात करना हूँ, Realme 6 Pro की, उसका एक box, और बहुत सारे online sites है, Giz China वगेरे, उन्हो आपको बता रहा हूँ, यह किसी ने print कर दिया है, बना दिया है, और आपको दिखा दिया है, बहुत easy हो गया, आजकल print कीजिए, box बनाईए, उपर चिपका दीजिए, और हो गया नया phone, अभी भी मैं मैं ला सकता हूँ, Realme 7 Pro, या फिर Realme 8 Pro with 10 cameras, लेकिन सब गलत है, Xiaomi के बारे में, Xiaomi की तरफ से भी बहुत सारी खबरे आ रही है, Redmi 7 का, MiUI 11 का update आ गया है, चालू हो गया है, अगर आपने Redmi 7 लिया हुआ है, तो जरूर देखिए, साथ में October का security patch भी आ रहा है, but MiUI 11 is good, उसके उपर भी वीडियो किया हुआ है, जरूर देखिए, लेकिन वो K20 के उपर है, आप Redmi 7 के उपर आएगा, तो थोड़ा अलग होगा, but MiUI 11 goodness is coming, दोस्तो Mi CC9 Pro के बारे में, तो बहुत सारी चीजे बता दी, जैसे मैंने बताया है, वीडियो में सब कुछ बता दिया है, लेकिन actual photos भी आ गए है, उसके जो macro photos है, super macro mode है, जहां पे आप 1.5 cm से photo निका आगे की तरफ, पीछे की तरफ, जबर्दस cameras होने वाले हैं, साथ में बड़ी battery with 30 watt fast charging, this phone is going to be great, वैसे दोस्तों ये चाइना में November 5th को launch हो रहा है, और Mi Note 10, जो Mi CC9 Pro globally जाना जाएगा, वो launch होने वाला है November 14th को globally, तो अच्छी बात है, जल्दी जल्दी आ रहे हैं phones, November, October होट सारे phones आने चालू हो जाएगा, और दोस्तों ये जो Mi TV5 आने वाला है, Mi CC9 Pro के साथ ही launch होने वाला है, क्या जबरदस्त है, उसके specifications बहार आ गए हैं, टीजर में सब कुछ बता दिया है, इसमें 4GB RAM, 64GB storage होने वाले हैं, अभी तक जो भी आते थे TVs, अच्छे भी TVs आते थ होती थी, 8GB storage होता था, 16GB storage होता था, इसमें 64GB storage होने वाला है, साथ में 8K recording, 8K recording होने वाली है, that is awesome, और 4K QLED panel होने वाला है, overall अगर specifications के पास आप देखोगे, तो Mi TV5 is going to be an awesome TV, अब देखना ये है, ये चाइना में launch हो रहा है अभी, इंडिया में कब आएगा, जल्दी आ गय चलिए दोस्तों, आज की tech news होती है, खतम ऐसे बहुत सारी tech news थी, लेकिन मुझे tech news 10 minute से ज्यादा लंबी नहीं करनी होती है, और इसलिए मैं जो भी top के news होते है, वो आपको देता हूँ, वैसे आप comments में जरूर बताएगा, अगर बड़ी हो गई थोड़ी 12-13 minute के तो आपक आज की tech news पे 6 minute और 55 seconds इसके उपर देखिए, आपको दिख जाएगा कुछ चीज़, वो आके जरूर बताएगा आज की comments में, साथ में आज का जो tracking tech treasure hunt है, कुछ दिखा आज की tech news में, अगर दिखा तो जाईए, comments में लिखिए, hashtag ttdh, time stamp और specifically हमें बताएगा आपने क्या दे का कल के हमारे 3 superstar featured commenters है, आवाश, श्रेष्ठा, सत्यजीत, बेरा और योक मगर, congratulations, क्या जवर्दस comments लिखे, ऐसे ही comments लिखते रहेंगे, ऐसे ही comments पढ़ते रहेंगे, और आपका नाम लेते रहेंगे, चले होस्तो आज के हमारी tracking tech news episode number 557 खतम होती है, इधर ही अगर अच्छी